हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। तो हम लोग देख रहे थे नदी तंत्र के बारे में पिछले लेसन में, पिछले वीडियोज में, जो किसी कारणवश वो डिस्कनेक्ट हो गया था, तो उसको हम लोग इसमें कंटिन्यू करते हैं। काफ़ी बड़ा भी हो रहा था, तो हम लोग इस लेसन में इसको कंटिन्यू करते हैं इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गंगा नदी तंत्र के बारे में हम लोगों ने देखा था, गंगा नदी तंत्र क्या है, कहाँ से निकलती है। उसके बाद हम लोग देख रहे थे यमुना के बारे में। यमुना कहाँ से निकलती है भाई? यमुनोत्री से निकलती है और प्रयागराज में गंगा से ये मिल जाती है। सहायक नदियाँ भी हम लोग इसका देख चुके थे। यह गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है यमुना, क्योंकि अगर यमुना की बात करें तो ये गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है। उसके बाद आगे चलते हैं हम रामगंगा, ये गढ़वाल हिमालय से निकलती है और कन्नौज में गंगा से मिल जाती है। रामगंगा तराई की डिस्टरी और सैंड मिल्स का गंदा पानी गंगा में मिला देती है। तो क्या करोगे, ये भी होता रहता है। तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे क्या है भाई? शारदा या सरयू नदी। शारदा क्या है भाई? ये कहाँ से, से निकलती है? ये मिलाप ग्लेशियर से निकलती है और बहराम घाट में ये, ये जो ग्लेशियर है ये आपका कहाँ मिलता है? कुमायूं में। ये बरमा घाट में जाके वे गंगा से मिल जाती है। सहायक नदी की अगर हम बात करें तो घाघरा इसकी सहायक नदी है। ये काली सरयू और गौरी गंगा के नाम से भी जाना जाता है शारदा या सरयू को। घाघरा की बात करें तो ये है मापचा चुंगी <clears throat> से निकलती है, गंगा में जाके मिल जाती है। ताप्ती शारदा जो भी इसी तरह मिलती है। अगर हम इसकी बात करें कहाँ पे है भाई, तो ट्रांस हिमालय के पास है। ये गंगा में कहाँ मिलती है, तो छपरा बिहार में मिलती है। तो ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक ही जगह मैंने शॉर्ट में सब चीज़ मेंशन कर दिया है। गंडक की बात करें तो हिमालय, नेपाल हिमालय से निकलती है और बिहार में सोनपुर में गंगा से मिल जाती है। नेपाल में नारायणी और शालिग्राम नामों से जानी जाती है गंडक। कोसी की अगर हम बात करें तो पूर्वी नेपाल से ये निकलती है और गंगा में आके मिल जाती है। सात छोटी नदियाँ और भी है जो इससे मिलती है, जिन्हें हम नेपाल में सप्तकौशिक भी कहते हैं। तो इसको हम कोसी नदी को नेपाल में अलग नाम से जाना जाता है। फिर तो ये गंगा में मिल के गंगा में ही विलीन हो गई। मार्ग विक्षेपण के लिए जानी जाती है, जिसे बिहार का शोक भी कहा जाता है कोसी नदी को। तो ये भी ध्यान रखें, नेपाल से आती है, ये किस क्या कहलाता है, बिहार का शोक। ये बहुत ज़्यादा अपना मार्ग विचलित करता रहता है, इसके कारण भी सबसे ज़्यादा ये बाढ़ लाता है। तो कभी बाढ़ ला देगा, कभी सुखाड़ ला देगा, ये सब करता रहता है कोसी। तो ये से हम बिहार का शोक कहते हैं। इसे आप याद रखिए, कोसी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्या है भाई, गोमती नदी के बारे में। <clears throat> गोमती क्या है भाई, पीलीभीत का दलदली क्षेत्र, यहाँ से वो निकलता है, बाजीपुर में गंगा से जाकर मिल जाता है। इसकी सहायक नदी और भी है, सई और बरना।
जो इसमें पहले ही मिल चुकी होती है। उसके बाद ये जाके पहले तो इसमें मिलती है सहायक नदियाँ, फिर ये बनती है गोमती, उसके बाद जाके वो सब जाके गंगा में मिल जाती है। लखनऊ और जौनपुर गोमती तट पर ही, ही बसे हुए हैं। तो ये भी आपको इम्पोर्टेंट है कि लखनऊ, लखनऊ जो है या फिर जौनपुर है, ये पूछा जा सकता है कि किसके तट पे बसा हुआ है, तो ऑप्शन दिया रहेगा, तो ये गोमती तट पे बसे हुए हैं। सोन की अगर हम बात करें तो अमरकंटक का पठार यहाँ से निकलता है और पटना में जाके गंगा से मिल जाती है, ठीक है। सोन या स्वर्ण रेखा व रामगंगा में सोने का कण पाए जाते हैं। तो ये सब जितने जिसको सोन सोन कहा गया है, जैसे सोन नदी, इसमें कहा जाता है क्यों इसका नाम सोन नदी कहा गया, क्योंकि इसमें सोने के कण पाए जाते हैं। स्वर्ण रेखा रामगंगा में सोने के कण पाए जाते हैं। दामोदर नदी की बात करें तो छोटा नागपुर पठार से निकलता है और हुगली नदी इससे होता हुआ यह सहायक नदियां हैं। जमुनिया बंगाल का शोक कहा जाता है दामोदर नदी को, ये भी याद रखें। उसके बाद टोंसा तमसा नदी की अगर हम बात करें तो तैमूर पहाड़ी से निकलती है और इलाहाबाद में गंगा से जाके मिल जाती है। है बिहार जलप्रपात इसी नदी पे है। चंबल नदी की हम बात करें तो ये जानापाव पहाड़ी जो कि कहाँ पे है, महू कस्बा इंदौर में है, में से निकलती है और यमुना में जाके मिलती है और या और यमुना जाके आगे मिल जाएगी। सहायक नदी की बात करें तो काली सिंधु, पार्वती और बनास है। मतलब समझ लो कि पहले एक नदी आ रही है, इससे ढेर सारी नदियाँ मिल गया, फिर जाके सब सब लगभग जब सबके सब जाके गंगा से जो मेन नदी उसी जाके मिल जाती है। तो इसलिए गंगा के पास इतना पानी आता रहता है। बेतवा की बात करें तो ये रायसेन विंध्य पर्वत से स्टार्ट होती है और हिमारपुर यमुना में जाके ये मिल जाती है। ओरछा एमपी बेतवा के तट पर स्थित है, ठीक है। ओरछे ओरछा है जो एमपी में है वो बेतवा तट पे स्थित है, बेतवा के तट पे। के नदी की अगर हम बात करें तो विंध्य पर्वत जो कि एमपी में है वहाँ से निकलती है और ये बाढ़ में जाके यमुना से मिल जाती है। ब्रह्मपुत्रा की बात करें तो ब्रह्मपुत्रा को तो मैंने पहले भी लगता देखा था। चलिए तिब्बत से निकलती है ये, ये इंडिया से नहीं इसकी जन्म होता है, ये तिब्बत में जन्म होता है कैलाश मानसरोवर में, जो कि चाइना का पार्ट है। वो बंगाल की खाड़ी में जाके ये मिल जाती है। सहायक नदी, इसमें ढेर सारे सहायक नदी है, टांस है, तिस्वा है, मानसा है, घानसीर है, गंगा है, बाएं से बाराक है। ब्रह्मपुत्रा भिन्न भिन्न क्षेत्रों में भिन्न भिन्न नामों से जानी जाती है। जैसे तिब्बत में वो टिसोम्पो, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग, असम में लोहिये और बांग्लादेश में जमुना नाम से जाना जाता है। तो इसके अलग अलग नाम भी अलग अलग जगहों पर अलग अलग नाम से पुकारा जाता है, तो उससे कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि यहाँ पे ये कि, किसका नाम है भाई, कौन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सर्वाधिक सहायक नदियाँ ब्रह्मपुत्रा की ही है। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माधुरी इसी में है। तो यही है कि सर्वाधिक सहायक नदियाँ ब्रह्मपुत्र की ही है और विश्व की सबसे बड़ी नदी द्वीप माधुरी इसी में है।
माही की अगर हम बात करें तो अरावली पहाड़ियाँ से निकलती है ये खंभात की खाड़ी में जाके गिरती है। लूनी की बात करें हम तो अरावली पहाड़ी अजमेर से निकलती है और कच्छ का रण सहायक नदियाँ हैं और जवाई राजस्थान से चलती है। साबरमती की अगर हम बात करें तो अरावली पहाड़ी से अजमेर से ही निकलती है ये। खंभात की खाड़ी गुजरात में जाके मिल जाती है। अहमदाबाद इसी तट पर स्थित है। महानदी की बात करें तो यह है सिंहाब पहाड़ी जो कि एमपी में है, यहाँ से निकलती है और बंगाली खाड़ी में जाके गिर जाती है। कटक महानदी तट पे ही स्थित है। ब्राह्मणी की बात करें तो छोटा नागपुर पठार से निकलती है और बंगाली खाड़ी में ये भी गिर जाती है। राउरकेला इसी के तट पर स्थित है। स्वर्ण रेखा नदी की हम बात करें, जिसके बारे में पहले ही बात कर चुके हैं, तो ये छोटा नागपुर के पठार से निकलती है और बंगाली खाड़ी में गिर जाती है। जमशेदपुर इसी तट पे स्थित है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जमशेदपुर <clears throat> जो कि इंडस्ट्रियल एरिया है। नर्मदा की बात करें तो अमरकंटक का पठार जो कि एमपी में है और खंभात खर से निकलता है ये और खंभात खाड़ी में जाके गिर जाता है। सहायक नदी इसकी ताप ये है। सहायक नदी की अगर हम बात करें तो ये तवा इसकी सहायक नदियाँ हैं। नर्मदा अनेक प्रपातों के लिए जानी जाती है। कापिलघा, दुग्धधारा, धुआंधार ये सब इसकी सहायक नदियाँ हैं। ताप्ती की अगर बात करें तो मध्य प्रदेश का मुल्ताई यहाँ से निकलती है और खंभात की खाड़ी में जाके गिर जाती है। एस्चुरी का निर्माण ये करती है। तो ये सब इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसको आपको याद रखना है। मैंने एक बार आपको रिकॉल करा दिया, इंपॉर्टेंट चीज़ आपके सामने ला दी। अब आपको इसका रेगुलर रिवीजन करते रहना है, रेगुलर एक दूसरे से दोस्तों से डिस्कस करते रहना है, पूछते रहना है, एक दूसरे से मिल बैठ के डिस्कशन करना है, तो आपको याद रहेगा ये। कावेरी की अगर हम बात करें, करें या तो, तो ये त्र्यंबकेश्वर जो कि नासिक महाराष्ट्र में, वहाँ से निकलती है और बंगाली खाड़ी में चली जाती है। अधिकतर नदियाँ बंगाली की खाड़ी में जाके गिर रही है। सहायक नदियाँ की बात करें तो केनगांग, बेलगांग, वर्गा, इंद्रावती, मंजीरा ऐसी सहायक नदियाँ हैं। गोदावरी को दक्षिण की गंगा कहते हैं, वृद्ध गंगा भी कहते हैं इसको। यह दक्षिण भारत की सबसे पुरानी नदी है, इसलिए ऑब्वियसली बात इसलिए वृद्ध गंगा कहा गया है इसको। भारत में बहने वाली दूसरी सबसे बड़ी नदी है गोदावरी। पैठन और नासिक गोदावरी तट पर ही स्थित है। कृष्णा की बात करें तो यह महाबलेश्वर महाराष्ट्र से निकलती है और बंगाली खाड़ी में जाकर गिर जाती है। सहायक नदियों की बात करें तो पंचगांग, दूधगंगा, घाट प्रथा, मल प्रथा, भीम, घूसी, अंतिरा जिसको अंतिम भी कहता है, तुंगभद्रा जो सबसे बड़ी सहायक नदी है इसकी, ये है, ये सभी इसकी सहायक नदी हैं। पुणे भीम तट पर है, हैदराबाद भी मूसी तट पे है, तो ये भी आपको याद रखना है, जो कि सब इसकी कृष्णा की सहायक नदी है। तुंगभद्रा की अगर हम बात करें तो तुंगा गंगा मूल चोटी से निकलती है और कृष्णा नदी में जाके मिल जाती है, जो कि आंध्र प्रदेश में है। ये भद्रा कटार से क्या हम बात करें यहाँ पे है। कृष्णा व तुंगभद्रा के मध्य का क्षेत्र एक चुएसर का दोआब कहा जाता है। विजयनगर तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित है। तो यह याद रखना, विजयनगर बहुत ही ऐतिहासिक नगरी है, तो ये याद रखिए। शरावती जो कि पश्चिम तट से निकलती है और अरब सागर में जाके मिल जाती है। भारत सबसे ऊंचा प्रपात जो का गुरुसपप्पा जो है वो महात्मा गांधी प्रताप इसी नदी पे है।
जो का गरसोप्पा महात्मा गांधी पर जो जलप्रपात है वो इसी नदी पे, शरावती नदी पे। कावेरी की बात करें तो कर्नाटक का कुर्ग क्षेत्र यहाँ से निकलती है, बंगाली खाड़ी में जाके मिल जाती है। दक्षिण की गंगा कही जाती है जाती है, इसको दक्षिण का गंगा भी कावेरी को हम कहते हैं। प्रायद्वीप की एकमात्र नदी इसे जिसमें वर्ष भर जल रहता है। कावेरी के बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि दक्षिण या, या प्रायद्वीपीय पहली ऐसी नदी है या फिर एकमात्र ऐसी नदी है प्रायद्वीपीय नदी जिसमें सालों भर पानी रहती है। बाकी में क्या होता है कि जब वर्षा होती है तो पानी आता है प्रायद्वीपीय नदी में। भाई उत्तर भारत की नदियों में तो हिमालय से पानी आती रहती है, पर जो दक्षिण की नदियाँ हैं, जो प्रायद्वीपीय नदी है जिसे हम कहते हैं, उसमें सालों भर पानी नहीं रहता है। वर्षा होती है तो पानी आती है, वर्षा नहीं होती है तो पानी उसमें नहीं रहती है। पर कावेरी इसका एक्सेप्शन है, कावेरी में सालों भर पानी रहती है क्योंकि इसमें जो जो गर्मी के मानसून है, गर्मी और शीत दोनों मानसून में पानी इसमें आता रहता है। ठीक है, तो प्रायद्वीप की एकमात्र नदी है जिसमें वर्ष भर जल रहता है। अन्य नदियों की अगर हम बात कर लें तो कुछ अन्य नदियों की भी बात कर लें जो कि इम्पोर्टेंट है, जैसे दमन की प्रसिद्ध नदी है दमन गंगा, गोवा की प्रसिद्ध नदी है मंडरी या जुआरी, जो पूछा जा सकता है कि ये नदी किस कहाँ की प्रसिद्ध नदी है। जैसे केरल की सबसे बड़ी नदी कौन है? भारतपुझा और पेरियार। अगर मणिपुर की प्रसिद्ध नदी की बात करें तो बराक है। इस तरह तिपाई मुख परियोजना का निर्माण निर्माणाधीन है, यानी कि यहाँ पे तिपाई मुख परियोजना बन रही है, हो रही है, सफल होगी तो मैं बात करेंगे इसके बारे में। कुछ नदी विवाद भी हैं जो कि काफ़ी बड़े बड़े विवाद है, क्योंकि पानी हर किसी को चाहिए, पानी की कमी देश में बहुत ज़्यादा है, तो पानी चाहिए लोगों को, सिंचाई के लिए चाहिए, तो नदियाँ उसके रास्ते में जाए तो जहाँ से होकर गुजरती है नदियाँ वहाँ पे क्या करते हैं, या तो वो पानी रोक देते हैं या फिर पानी वो ज़्यादा ज़्यादा एक जगह छोड़ देते हैं। अगर उन्होंने बांध बना लिया बिजली पैदा करने के लिए तो आगे पानी फ्लो नहीं करेगा, और पानी को क्या करते हैं, बांध में पानी को पहले रोक लेते हैं, फिर रोक बहुत दिनों तक उन्होंने पानी को रोक दिया तो उतना दिनों तक आपका नीचे वाले इलाका क्या हो गया, सूखा पड़ गया। और जैसे ही पानी जब ज़्यादा हो गया उनके पास, वर्षा हो गया, तो एकाएक सारे पानी को छोड़ देते हैं, और पानी ज़्यादा छोड़ दिया तब भी दिक्कत, नीचे क्या आ जाएगा, बाढ़ आ जाएगा, तो ये दिक्कत है। तो इसके कारण नदी का जल विवाद सदैव रहता है कि जल का बंटवारा, कितना पानी आपको छोड़ना है, कितना पानी देना है, इसमें दो राज्यों के बीच सदैव जल विवाद रहता है। दो देशों के बीच भी जल विवाद आता है, जैसे सिंधु नदी का विवाद इंडिया और भारत के बीच था, जो हमारा यहाँ हमला हुआ था, तो उस वक्त ये सब चीज़ें चल रही थी कि हम लोग सिंधु का पानी रोक देंगे, फिर जाके स्ट्राइक कर दिया गया या उसके बाद सब समस्याएं आई। तो नदी विवाद हर, जैसे कि अब चाइना और इंडिया के बीच ब्रह्मपुत्रा वाला विवाद है, तो विवाद रहेगा क्योंकि वो पानी उधर से आता है तो वो लोग पानी से का का यूज कर सकते हैं आपको तबाह करने में, बर्बाद करने में। वो पानी को एक जगह रोक के अगर छोड़ देंगे वो सारा पानी, तो सारा का सारा बहुत ज़्यादा पानी लेके आएगा और सब कुछ वो तबाह कर देगा। ठीक है, तो ये दिक्कत है। तो नदी विवाद के बारे में भी कुछ एक नदी विवाद देख ही लेते हैं। नदी जल विवाद जैसे जो <clears throat> आपका है अनुच्छेद दो सौ बासठ की अगर बात करें तो इसके अनुसार अंतर्राज्यीय जल विवाद का निपटारा संसद द्वारा किया जाता है। संसद ही निपटारा करेगी। कोई विवाद होता है, संसद की बातें नहीं मान रहे हो, तब जाके वो आपका कोर्ट में जाता है, क्योंकि कहाँ किस कोर्ट में जाओगे, तो संसद ही इसके बंटवारे का निवारण करती है। भारत के विभिन्न राज्यों के नदी जल विवाद, ये सब नदी नदी जल विवाद है। जैसे सतलज नदी जल विवाद है, जो सतलज के जल को एक नहर के द्वारा यमुना तक पहुंचाने का प्रस्ताव है। इसमें हरियाणा को सतलज का जल मिल जाएगा। उन्नीस सौ बिरासी में सर्वोच्च न्यायालय ने इन इसके संदर्भ में दिशा निर्देश दिए थे। इराडी आयोग का गठन इसी उद्देश्य से किया गया था, परंतु अब भी ये मसला विवादित है। यमुना की बात करें तो यमुना के जल को लेकर यूपी, हरियाणा, दिल्ली के मध्य विवाद है। तो ये पूछा जाता है किसके किसके बीच किस नदी किस नदी के, के को लेकर विवाद है, तो वो आपको याद रखना है। जैसे गोदावरी जल विवाद, गोदावरी नदी के जल के संदर्भ संदर्भ में महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश में विवाद है। उसमें उन्नीस सौ उनहत्तर की बात करें, उन्नीस सौ उनहत्तर में इसके लिए अछावार आयोग गठित किया गया था। तो ये सब है कि आयोग बना जाता है, वो निर्धारित करते हैं किसको कितना पानी चाहिए, कितना पानी देना है, कितना पानी किस किस राज्य को चाहिए, तो वो उसके अनुसार बंटवारा करती है। तो क्योंकि ये देश का विवाद है, कोई अंतर्राष्ट्रीय विवाद तो है नहीं, तो ये मिल बैठ के समझौता भाई करना है। कोई लड़ाई झगड़ा तो हो नहीं सकता, किसके पास आर्मी तो है नहीं, आर्मी तो इंडिया के पास रहती है। कृष्णा नदी जल विवाद की बात करें तो कृष्णा के जल को लेकर कर्नाटक एवं आंध्र में विवाद है। उन्नीस सौ छिहत्तर में इसके लिए श्री बाछावार आयोग गठित किया गया था। उन्नीस सौ चौंसठ में कर्नाटक में कृष्णा पर अलवट्टी बांध का निर्माण किया गया, जिसे लाल बहादुर शास्त्री शास्त्री बांध भी कहते हैं। तो ये है आपका मेन चीज़ें। नेक्स्ट चलते हैं कावेरी जल विवाद की ओर। कावेरी जल विवाद क्या है भाई? कावेरी जल विवाद सबसे पुराना जल विवाद है, या ब्रिटिश काल से ही अस्तित्व में है। 1914 में इसके लिए ग्रिफिन कमीशन गठित किया गया था। सर्वोच्च न्यायालय के के निर्देश पर ए के सिंह की अध्यक्षता में एक ट्रिब्यूनल बनाया गया। इस ट्रिब्यूनल ने चार राज्यों के मध्य जल के बंटवारे का सुझाव दिया, जो कि कौन कौन था भाई? कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और पांडिचेरी के सबको इतना इतना परसेंट पानी दे दीजिए, क्योंकि जिसको जितना ज़रूरत है उस अनुसार दिया जाए और समझौता किया जाए, थोड़ा बहुत आगे पीछे किया जाए। तो भाई ऐसा नहीं है कि सिर्फ राज्यों के बीच ही जल विवाद है, बहुत बड़े बड़े देशों के बीच भी जल विवाद है, जैसे कि भारत और पाकिस्तान के भी जल विवाद है। भारत पाकिस्तान के बाद सिंधु जल को लेकर विवाद है। 1960 में भारत पाकिस्तान के मध्य सिंधु जल समझौता हुआ। इसके अंदर सिंधु झेलम चिनाब के जल पर पाकिस्तान का विशेषाधिकार है। तो ये ध्यान दीजिए, इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि ये मसला चल रहा है, विवाद चल रहा है कि भाई सिंधु हम पानी रोक देंगे तो भाई पता तो रहे कि कौन सा पानी रोकोगे।
कल आप बन गए प्रधानमंत्री तो पता नहीं रहेगा आपको कि कौन सा नदी रोकना है, कौन सा पानी रोकना है, कौन सा हम पर हमारा कितना पे अधिकार है, कितना पे उसका अधिकार है। तो ये विशेष समझौता हुआ जिसमें हमको सिंधु झेलम चिनाब, और ये समझौता ऐसा नहीं है कि तोड़ा जा सकता है। ये वर्ल्ड जो, जो, जो लोन देती है सरकार, जो लोन देती है आपके विश्व बैंक, विश्व बैंक के, के नियम के अनुसार ये बना एक समझौता हुआ है। विश्व बैंक इसकी मध्यस्थता की थी, तो वो इसके, इसकी देख रेख करता है। तो आप ऐसे ही तोड़ नहीं सकते कि विश्व बैंक की आपको सहायता है। जब भी आपको कोई मुश्किल आएगी आप वहीं से लोन लेने जाओगे, पैसे लेने जाओगे, तो वहाँ पे अपनी मनमानी नहीं कर सकते आप। ऐसे कोई भी विदेशी आपका मसला है तो उसमें आप अपनी मनमानी नहीं कर सकते। जो कहता है पानी रोक दो, ऐसा नहीं चलता है आपकी मनमानी, क्योंकि आप इधर रोकोगे तो उधर ब्रह्मपुत्रा है, उधर चीना चीन हो जाएगा, चीन अपना पानी छोड़ देगा। तो एक समझौता कितना भी बड़ा युद्ध होता है तो ये सब चीज़ें नहीं की जाती। पानी रोक देना, पानी ज़्यादा छोड़ देना, ये सब बहुत बड़ा युद्ध चला जाएगा तब जाके ये सब चीज़ें होती है, क्योंकि ये सब चीज़ें मसला होगा ना तो फिर दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि फिर पूरा दुनिया इसके सामने आ जाएगी। माना जाता है कि नरसंहार है, अगर पानी आपने छोड़ दिया, पानी रोक दिया, भूख मन, भूखे मन, ये माना जाता है कि आप जान जानबूझ के युद्ध करने के लिए उकसा रहे हो, तो पूरी देश पूरी दुनिया आपके विरुद्ध हो जाएगी। तो ऐसा करना नहीं होता है, ठीक है। अगर हम आगे बात करें तो यह सिंधु झेलम चिनाब पे पाकिस्तान का विशेष अधिकार है। रावी ब्यास सतलज जो है कि जल पे भारत का वरीयता दी गई है। इस प्रकार 80% जल तो पाकिस्तान को सौंप दिया गया है, परंतु पाकिस्तान को अभी भी भारत की अनेक परियोजनाओं में पर आपत्ति है। तो 80% पानी किसको दे दिया गया है? पाकिस्तान को। आप कहोगे क्यों दे दिया गया? क्योंकि इतना पानी अगर इंडिया में आ जाए तो इंडिया के पास व्यवस्था ही नहीं कि इतने पानी को हैंडल कर पाए, ठीक है। अब देखिए इंडिया में क्या, इंडिया बहुत बड़ा देश है। आपको लगता हो कि यार वहाँ पे पानी की समस्या है, वहाँ पे पानी की समस्या है, तो ये पानी थोड़ी ना जाएगा वहाँ पे। इतना पानी को ले जाओगे तो ये आसपास के रास्ते को सभी जगह को उजाड़ता हो जाएगा ना इतना पानी को। और वहाँ पे बीच रास्ते में तो पानी खत्म होता है, वो पानी सूखेगा, सोखेगा उसको पानी, पानी वेपराइज होगा, तो उतना बड़े हम उत्तर से लेके जाके दक्षिण तक पानी नहीं पहुँचा सकते, ये दिक्कत है हमारे साथ। तो जो पानी है और उतना पानी को हम ले आते हैं तो भैया वहाँ तक पहुँचाना में हालत ख़राब हो जाएगा और वो बहुत ज़्यादा नुकसान करेगी, बहुत सारे जल ज़मीन को वो बर्बाद कर देगी इतना पानी को अगर ले जाओगे वहाँ से तो, ठीक है। तो ऐसा नहीं किया जा सकता। तो भारत अगर अस्सी परसेंट पानी अगर इसमें से पानी रोकता भी है तो भारत को ही परेशानी होगी। हाँ, लेकिन भारत कोशिश कर रहा है कि कम से कम बीस परसेंट जो उसका पानी इस्तेमाल करना, उतना भी भारत इस्तेमाल नहीं करता है। तो उस पर वो अपनी कुछ कुछ परियोजनाएँ बनाने जा रहा है जिससे वो अधिक से अधिक का इस्तेमाल कर सके, अधिक से अधिक पानी का इस्तेमाल कर सके। पर उसमें भी पाकिस्तान अड़ंगा आता रहता है कि भैया हमको दिक्कत हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। पर जो है वो बीस परसेंट है तो इस्तेमाल तो कर ही सकता है भारत और करेगा ही। लेकिन अभी उसके बाद धीरे धीरे वो अपना परियोजनाएँ बना रहा है, जैसे झेलम पर बन रहे हैं, बन रहा है किशनगंज और बुल्लर बैरौल, ये है त्रिपुर परियोजना, चिनाब पर बन रहा है दुलहस्ती और सलाल बाँध, ये सब चीज़ें बन रहा है। विश्व बैंक इसमें मध्यस्थता करता है। विश्व बैंक ने रेमंड की अध्यक्षता में एक ट्रिब्यूनल का गठन किया जिसने भारत के पक्ष में निर्णय दिया था। तो ये सब विवाद जब हुआ था तो भारत के पक्ष में निर्णय आ गया, भारत का ऐसे भी दबदबा है। वर्तमान में जो है जम्मू एंड कश्मीर में सड़सठ परियोजनाएं लंबित है। तो वही है दिक्कत है, कभी केस कर दिया जाके इंटरनेशनल कोर्ट में जाके पाकिस्तान ने कि भैया ये बाँध नहीं बनना चाहिए, तो उसमें आपका विवाद आता है तो उसमें लटका रहता है, क्योंकि ये अंतर्राष्ट्रीय समस्याएँ हैं तो इतनी आराम से सुलझेगी नहीं। तो ये समस्या है। सर भारत बांग्लादेश के बीच भी समस्या है। भारत बांग्लादेश के बाद क्या समस्या है? भारत बांग्लादेश के पास चौवन नदियों का साझा किया गया है, ठीक है, कि कौन नदी किसके पास रहे, किसका पानी किसके पास जाएगा। जैसे गंगा, तिस्ता और बराक के जल बंटवारा को लेकर दोनों देशों में विवाद है। कलकत्ता बंदरगाह की जल आपूर्ति के लिए भारत ने मुर्शिदाबाद में फरक्का बैराज स्थापित किया, बांग्लादेश ने इस पर आपत्ति की। तो आपत्ति करते ही रहते हैं। 1997 की अगर बात करें तो गंगा जल के बंटवारे को लेकर दोनों देशों में एक समझौता हो गया। भारत पश्चिम बंगाल में तिस्ता जो कि लो डैम प्रोजेक्ट का निर्माण कर रहा है। तो भारत पश्चिम बंगाल में तिस्ता नदी, तिस्ता लॉ डैम प्रोजेक्ट का निर्माण कर रहा है, जिस पर बांग्लादेश को आपत्ति है। तो भाई आपत्ति तो लोगों को रहता ही है। मणिपुर में बराक नदी पर तिपाई मुख परियोजना का निर्माण किया जा रहा है, बांग्लादेश को इस पर भी आपत्ति है। तो सब पे आपत्ति रहेगा, क्योंकि पानी वहाँ से जा रहा है, तुम पहले ही पानी रोक दोगे तो फिर तो आपत्ति तो रहेगा ही। पर क्या करोगे, तुम्हारी नदी है, तुम कर ही रहे हो, हर कोई अपना अपना कर रहा है। कितना भी आपत्ति जता लो, ब्रह्मपुत्रा पर बाँध तो बनाएगा ही चीन, चाहे दुनिया कितना भी हंगामा करते रहे, वो अपने लोगों को थोड़ा मरने देगा, वहीं की जनता विरोध करने लगती है। क्या करोगे? जैसे तुम लोग कह रहे हो कि सिंधु नदी का पानी क्यों जाने दे रहे हो पाकिस्तान में, अस्सी परसेंट क्यों ले रहा है वो, पचास पचास बांटो, तो तुम्हारे मर्जी से होना पड़ेगा वो। तो चलिए भारत नेपाल की बात करें तो यहाँ भी समस्या है, तो हर जगह समस्या समस्या है। भारत और नेपाल के मध्य महाकाली, गंडक और कोसी नदियों के लेकर विवाद है। महाकाली उत्तराखंड और नेपाल की सीमा बनाती है। इस पर शारदा, पंचेश्वर और टनकपुर बाँध निर्मित किए गए हैं। तो हर जगह समस्या है। अगर भारत चीन, क्योंकि बड़े बड़े कंट्री है, छोटे कंट्री भारत का बिगाड़ क्या लेगा, पर बड़ी कंट्री जो चीन है वो तो बहुत बिगाड़ लेगा। यहाँ भारत और ऊपर सबसे बड़ी बात है कि चीन ऊंचाई पे स्थित है, तो सारी पानी उसका यहाँ आने वाला, वहीं से होगा सब पानी यहाँ आता है। तो चीन तो बहुत कुछ बिगाड़ सकता है आपका, हर तरह से मजबूत है वो। चीन ब्रह्मपुत्रा की धारा को उत्तर की ओर मोड़ना चाहता है, जिस पर भारत को आपत्ति है। तो वो तो पूरा नदी की धारा को ही बदलना चाहता है। अगर ब्रह्मपुत्रा के पानी रोक दिया गया तो पूरा आपका जो पूर्वी की इलाका है, जो असम वगैरह के इलाका, सब में सूखा पड़ जाएगा, सब बर्बाद हो जाएगा, खाने पीने के अकाल पड़ जाएगा वहाँ। तो ये सब समस्या है।
तो ये भारत की समस्या, बहुत सारी समस्या हैं हैं। तो चलिए आगे की चीज़ें को हम लोग पिछले अगले लेसन में देखेंगे, इसमें हम विवादित तक रहने देते हैं। अगले लेसन में हम लोग और भी देखेंगे कि भाई पानी से क्या क्या समस्याएँ हैं, कौन कौन सा चीज़ें हो रहा है, क्या नकारात्मक प्रभाव है, क्या सुझाव दिया जा सकता है, बहुउद्देशीय परियोजनाएँ क्या है, दामोदर घाटी परियोजना क्या है, उसके बाद जितने सारे परियोजनाएँ हैं कहाँ पे है वो और क्या क्या फ़ायदे हैं उसके, सब चीज़ों को हम लोग अगले लेसन में देखेंगे। बस आप सब्सक्राइब करके रखिए, सब चीज़ों को हम लोग अगले लेसन में डिटेल में देखेंगे। तो चलिए इस लेसन में इतना ही रहने देते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबों का कि आप लोग बने रहें। तो आप लोगों से मैं बार बार आग्रह कर रहा हूँ कि भैया आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। मैं आपको आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो लाने की कोशिश कर रहा हूँ, अधिक से अच्छा से अच्छा मटेरियल लाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो हम लोग अगले लेसन में इसको देखेंगे, इस लेसन में यहीं तक रहने देते हैं। सब्सक्राइब कीजिए, लोगों के साथ शेयर कीजिए, लोगों को बताइए इसके बारे में। अधिकतर लोगों को तो पता ही नहीं है और मैं कहाँ तक बता पाऊँगा। तो अगर आप कुछ भी एक भी अगर अलग से बंदा जुड़ता है, अलग जगह से का बंदा जुड़ता है, तो वो अपने एरिया का जितने भी फ्रेंड्स हैं सभी को बताता है कि यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ये बहुत अच्छा जगह है जिसमें मैंने देखो, अगर और यूट्यूब वीडियो पे जाओगे तो वहाँ बस समय की बर्बादी की गई है। ये है यूट्यूब वीडियो ऐसा है जिसमें आपका देखो टू दी पॉइंट कंटेंट, जो कंटेंट आप किसी कोचिंग में जाकर नोट्स इकट्ठा करके बनाओगे वो कंटेंट आपको यहाँ दिया गया है। कहीं भी और पूरा एनालिसिस करके कि किस एग्जाम्स में क्या आता है वो सारी चीज़ें दी गई है। बाकी जब कहीं वीडियो देखो यूट्यूब पे, बस समय के बाद चार पाँच को पॉइंट बताएँगे और उसी में वो समय बर्बाद करते रहेंगे। मैं देखो अगर पंद्रह मिनट बीस मिनट का वीडियो बना रहा हूँ तो कितनी सारी चीज़ें कवर हो जा रही है। इतना आप देख लो कि कोचिंग, किसी भी कोचिंग में जाओ, वो बीस मिनट के लेक्चर में इतनी सारी चीज़ें वो कवर नहीं कर पाएंगे। तो ये है मेरे वीडियोज़ का फ़ायदा कि आपको कम से कम समय में अधिक से अधिक चीज़ें कवर होती है मेरे वीडियोज़ में। तो आप लोगों से आग्रह है कि भैया इसको शेयर कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए, रिकमेंड कीजिए, रेटिंग दीजिए, अच्छा से अच्छा लाइक कीजिए। कुछ पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सब्सक्राइब करके इसलिए भी रखिए, बेल आइकन को इसलिए भी क्लिक करके रखिए ताकि क्योंकि जब भी जैसे मैं कोई भी नोटिफिकेशन आता है किसी भी एग्जाम का तो उसमें क्या पूछा जाने वाला, कैसे तैयारी करना है, सब चीज़ें मैं अपने वीडियो बना के आपको बताता हूँ। तो भाई जैसे नोटिफिकेशन आएगा आपका एग्जाम का तो उस वक्त आपको याद रहेगा नहीं कि भैया हमको फलाना जाके चेक करना है। तो जैसे ही आएगा मैं वीडियो ऐड करूँगा, आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा कि ये वीडियो आ गया है, इस, इस एग्जाम पे वीडियो आ गया, उसको जाकर देख लीजिए। तो आप बेल आइकन को क्लिक करके रखिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद, इस सेशन में इतना ही था। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।